जय मसीह की प्रिय भाई और बहनों, स्वागत करता हूं आप सभी का प्रभु यीशु के पवित्र नाम में। प्रिय भाई और बहनों, आज हम सीखेंगे क्या धूम्रपान करना पाप है, जैसे कि सिगरेट पीना, बीड़ी पीना, तंबाकू खाना, गांजा, ड्रग्स, तमाम प्रकार के जो नशे पदार्थ हैं, नशीली पदार्थ हैं, इनका सेवन करना पाप है या नहीं है, इस विषय में हम सीखेंगे बाइबल से। हालांकि बाइबल में धूम्रपान करने या किसी अन्य तरीके के जैसे तंबाकू का सेवन करने के बारे में बाइबल में नहीं बताया गया है, मगर इसमें दिए गए सिद्धांतों से पता चलता है कि परमेश्वर उन आदतों से खुश नहीं होता है जो गंदी हैं और जिनसे हमारे शरीर को नुकसान होता है। इससे हम समझ पाते हैं कि परमेश्वर धूम्रपान को पाप समझता है। बहुत सारे बाइबल के संदर्भ हैं जो हमें सिखाते हैं कि धूम्रपान पाप की तरफ हमें ले जाता है और परमेश्वर धूम्रपान करने वाले को पापी समझता है। तो आइए हम देखेंगे। जीवन की कदर, परमेश्वर सबको जीवन की सांसें देता है। प्रेरितों के काम 17 अध्याय 24-25 में जीवन परमेश्वर की तरफ से एक तोहफा है, इसलिए हमें सिगरेट पीने जैसी बुरी आदतों में नहीं पड़ना चाहिए जिसकी वजह से हमारी मौत हो सकती है। पूरी दुनिया में धूम्रपान एक बड़ी वजह है जिससे लोगों की मौत होती है, जबकि इस तरह की मौत से खुद को हम बचा सकते हैं। प्रिय भाई और बहनों, नशा करने से पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा मौतें होती हैं। तो बाइबल का वचन कहता है तुम्हारा देह पवित्र आत्मा का मंदिर है और इस देह को जो नष्ट करेगा उसे मैं नष्ट करूंगा। तो प्रिय भाई और बहनों, अगर आप नशा करते हैं तो परमेश्वर के दृष्टि में ये पाप समझा जाता है। लोगों के लिए प्यार, अपने पड़ोस से वैसा ही प्यार करना जैसा तुम खुद से करते हो। बाइबल ये सिखाती है दूसरों से वैसा ही प्यार करो जैसा तुम खुद से प्यार करते हो। मत्ती 22:39। लेकिन धूम्रपान करने पर हम लोगों के लिए प्यार नहीं जाहिर करते हैं। जो बीमारियां धूम्रपान करने से लगती हैं उनके लगने से ज़्यादा खतरा उन लोगों को रहता है जो धूम्रपान तो नहीं करते, धूम्रपान करने वालों के आसपास रहते हैं। प्रिय भाई और बहनों, अगर आप धूम्रपान करते हैं तो आपसे अन्य लोगों को खतरा रहेगा जो आपके आजू-बाजू में रहते हैं, जो आपके अगल-बगल में रहते हैं, उनसे उनको आपसे खतरा रहेगा, क्योंकि उनको भी बहुत सारी बीमारियां लग सकती हैं। अगर आपके आजू-बाजू में छोटे बच्चे हैं तो आपके धूम्रपान से उनको भी खतरा होगा। तो बाइबल साफ शब्द में कहती है कि तुम्हें दूसरों की, दूसरों को भी खुश रह, रखना है। यदि हम धूम्रपान करते हैं तो हमारी वजह से दूसरों को भी नुकसान होता है।
पवित्रता में भी हमें नुकसान मिलता है। कैसे मिलता है? अपने शरीर को जीवित, पवित्र और परमेश्वर को भावने वाले बलिदान के तौर पर अर्पित करो, रोमियो बारह के एक वचन में लिखा है। आओ हम तन मन की हर गंदगी को दूर करके खुद को शुद्ध करें और परमेश्वर का डर मानते हुए पूरी हद तक पवित्रता हासिल करें, ऐसा पवित्र शास्त्र में लिखा है। दो कुरिन्थियों सात एक। धूम्रपान करना स्वाभाविक नहीं है, यानी कि ये नेचुरल नहीं है धूम्रपान करना, और ऐसा करने से इंसान पवित्र नहीं रहता, यानी वो शारीरिक तौर पर साफ और शुद्ध नहीं रह पाता है। इसलिए कि तंबाकू का सेवन करने वाले अपने शरीर में ऐसा पदार्थ लेते हैं जिसके बारे में वे जानते हैं कि वो शरीर के लिए हानिकारक है। प्रिय भाई और बहनों, तंबाकू के पैकेट पे ही लिखा रहता है कि तंबाकू से कैंसर हो सकता है और ये जानलेवा है और तंबाकू से दर्दनाक मौत होती है, इस तरीके का लिखा रहता है, लेकिन इंसान जानबूझ के उसको ग्रहण करता है। तो बाइबल के अनुसार ये भी एक तरीके का पाप है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। बाइबल के मुताबिक क्या मज़े के लिए गांजा, दूसरे ड्रग्स लेना सही है या नहीं? आज बहुत सारे लोग प्लेजर के लिए, आनंद के लिए, मज़े के लिए नशा करते हैं, ड्रग्स लेते हैं और अन्य प्रकार की नशा करते हैं। बाइबल में चरस, गांजा या दूसरे ड्रग्स का जिक्र नहीं है, मगर इसमें ऐसे सिद्धांत दिए गए हैं जिनसे ये पता चलता है कि इन चीज़ों का नशा करना गलत है। साफ शब्द में हम आपको बता सकते हैं, हमने अब तक जिन सिद्धांतों के बारे में चर्चा की है वे तो लागू होते ही हैं और आगे दिए गए जो मैं सिद्धांत बताऊंगा वो भी लागू होंगे। देखिए, जब आप नशा करते हैं तो आपके सोचने समझने की शक्ति पे भी असर पड़ता है। वो किस तरीके से पड़ता है हम देखेंगे बाइबल से। तुम अपने परमेश्वर यहोवा से अपने पूरे दिमाग से प्यार करना, मत्ती बाईस सैंतीस अड़तीस। पूरे होश हवास में रहो। बाइबल ये सिखाती है कि एक इंसान को जो परमेश्वर का आराधना करता है, जो परमेश्वर पर विश्वास करता है, उसको पूरे होश और हवास में होना चाहिए। क्या एक नशा करने वाला व्यक्ति पूरी तरीके से होश हवास में रहता है? बिल्कुल नहीं रहता है। तो प्रिय भाई और बहनों, परमेश्वर की दृष्टि में नशा करना बहुत बड़ा गुनाह है, पाप है। एक पतरस एक अध्याय उसके तेरह वचन में, ड्रग्स लेने से एक व्यक्ति होश में नहीं रहता। बहुत से लोगों की, लोगों को इसकी लत पड़ जाती है। वे हर वक्त बस उसे पाने और उसका इस्तेमाल करने के बारे में सोचते रहते हैं। वे अच्छी बातें सोच नहीं पाते। फिलिप्पियों चार आठ।
देखिए प्रिय भाई और बहनों, जो ड्रग्स लेते हैं या नशा करते हैं उनको इसका लत लग जाता है और हमेशा इसी के बारे में सोचते रहते हैं कि हमें कब लेना है, कैसे लेना है, इसके लिए कैसे पैसे इकट्ठे करने हैं, इन्हीं के बारे में सोचते रहते हैं और ये बिल्कुल गलत है। देश के कानून का पालन करना, इसमें एक पॉइंट और है, सरकारों और अधिकारियों के अधीन रहो, बाइबल सिखाती है तीतुस तीन एक। बहुत से देशों में कुछ ड्रग्स के इस्तेमाल के बारे में सख्त नियम हैं। परमेश्वर को खुश करने के लिए ज़रूरी है कि हम अधिकारियों के नियमों का पालन करें। प्रिय भाई और बहनों, बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पे ड्रग्स लेना कानूनन अपराध है और कानून को तोड़ना परमेश्वर की दृष्टि में भी अपराध है, रोमियो तेरह एक। प्रिय भाई और बहनों, अभी तक हमने आ, कुछ विषय पे चर्चा किया है, जैसे जो नशा करते हैं वे जीवन की कदर नहीं करते हैं, वो लोगों से प्यार नहीं करते हैं, उनमें पवित्रता नहीं बची रहती है, वो सोचने समझने की शक्ति खो देते हैं, वे देश का कानून का पालन नहीं करते हैं। और कुछ विषय पे हम सीखेंगे। तंबाकू आपकी सेहत पर बुरा असर डालता है। कौन से भी प्रकार के आप नशा करते हैं वो आपकी सेहत पे, हेल्थ पे बुरा असर डालता है। आइए हम सीखेंगे। विश्व स्वास्थ्य संगठन का अनुमान है कि हर साल तकरीबन 60 लाख लोग तंबाकू के सेवन से होने वाली बीमारियों से मर जाते हैं। प्रिय भाई और बहनों, एक बार सोच के देखिए, हर साल 60 लाख लोग सिर्फ और सिर्फ एक नशा तंबाकू के सेवन से मर जाते हैं। इसमें 6 लाख लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने दूसरे के धूम्रपान करने की वजह से बीमारियां लग जाती हैं। अब 60 लाख लोगों में से 6 लाख लोग ऐसे होते हैं जो खुद नशा नहीं करते हैं, परंतु दूसरों की नशा करने की वजह से बीमारी से पीड़ित हो जाते हैं। इसको बहुत ही बारीकी से समझेंगे। जरा ध्यान दीजिए कि तंबाकू का सेवन करने वालों और उसके आसपास रहने वालों की सेहत पर तंबाकू का क्या असर पड़ता है। जब आप तंबाकू का सेवन करते हैं तो आपके आजू-बाजू रहने वालों पर भी बहुत बुरी तरीके से असर पड़ता है। प्रिय भाई और बहनों, अब कैंसर के बारे में हम थोड़ा सा सीखेंगे। सिगरेट के धुएं में 50 कैंसर कारक रसायन होते हैं। एक बार फिर से सुन लीजिए, सिगरेट के धुएं में 50 कैंसर होने वाले रसायन रहते हैं, ऐसे रसायन जिनके सेवन से कैंसर होता है। बाइबल हमें बताती है, इनसाइक्लोपीडिया में ब्रिटेनिका बताती है कि ऐसा माना जाता है कि जिन्हें फेफड़ों का कैंसर है उनमें 90% लोगों को यह बीमारी सिगरेट के धुएं की वजह से हुई है।
प्रिय भाई और बहनों, साइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका ये बताती है कि 90% लोगों को जो फेफड़ों का कैंसर होता है वह सिगरेट के धुएं से ही होता है। इससे शरीर के दूसरे अंग में भी कैंसर होता है, जैसे मुंह में, श्वसन नली में, भोजन के नली में, गले में, श्वसन तंत्र में, कलेजे में, अग्नाशय में, मूत्राशय में। इन सारे जगह पे धूम्रपान करने से, सिगरेट पीने से, बीड़ी पीने से कैंसर हो जाता है। और प्रिय भाई और बहनों, हम देखेंगे सांस की बीमारियां। सिगरेट के धुएं से सांस की बीमारियां भी बढ़ जाती हैं, जैसे निमोनिया, इन्फ्लुएंजा, फ्लू। जो बच्चे इस धुएं के माहौल में सांस लेते हैं उन्हें भी कुछ बीमारियों का खतरा हो जाता है, जैसे अस्थमा और हर हरदम खांसी। ऐसा कई बार उनके फेफड़ों का विकास नहीं हो पाता है और उनके फेफड़े ठीक से काम नहीं करते हैं। प्रिय भाई और बहनों, यदि आप आ, सिगरेट या तंबाकू या फिर बीड़ी का सेवन करते हैं या अन्य नशे जो है उनकी सेवन करते हैं तो आपके बच्चे भी इससे प्रभावित होते हैं, उनके किडनी और उनके फेफड़े प्रभावित होते हैं और इससे दिल की भी बीमारियां होती हैं। धूम्रपान करने वालों को स्ट्रोक या दिल की बीमारी होने का ज़्यादा खतरा रहता है। सिगरेट के धुएं से कार्बन मोनोऑक्साइड होता है जो ऑक्सीजन से फेफड़ों में से खून में चला जाता है और ऑक्सीजन की जगह ले लेता है। फिर खून में ऑक्सीजन की कमी हो जाने की वजह से दिल को पूरे शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए और भी मेहनत करना पड़ता है, जिससे कि दिल की बीमारियां हो जाती है और आपको हार्ट होने का भी खतरा रहता है। और हम देखेंगे गर्भ में पल रहे बच्चों पर भी इसका विशेष असर पड़ता है। इसको हम देखेंगे कि ये किस तरीके से असर करता है। जो गर्भवती औरतें धूम्रपान करती हैं उनके बच्चों, उनके बच्चे समय से पहले पैदा हो जाते हैं। प्रिय भाई और बहनों, ये बातें बहुत विशेष है, आप ध्यान से सुनेंगे। जो गर्भवती स्त्री होती है और धूम्रपान करती है उनका जो प्रसव का समय होता है वो जल्दी हो जाता है। वे बच्चे पैदा होने का जो समय होता है उससे पहले ही उनका प्रसव हो जाता है। उनका वजन कम होता है और कभी-कभी उनमें कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जिनसे उनके होठ कटे होते हैं। ऐसे बच्चों को सांस की समस्याएं भी हो जाती हैं या फिर अचानक उनकी मौत हो जाती है। तो प्यारे भाई और बहनों, इन सारी बातों को देख के आपको क्या पता चलता है, सिगरेट पीना मसीहियों के लिए अच्छी बात है या नहीं? क्योंकि सिगरेट पीने से एक इंसान अपने जीवन का कदर नहीं करता है, लोगों से वो प्यार नहीं कर पाता है, पवित्रता बनाए नहीं रख पाता है, सोचने समझने की शक्ति को खो देता है नशे की हालत में, देश के कानून को भी तोड़ता है और उसमें कैंसर का भी खतरा रहता है, श्वास की बीमारियों का भी खतरा रहता है, दिल की बीमारियों का भी खतरा रहता है और विशेषकर छोटे बच्चों के लिए भी कठिनाइयाँ होती हैं। तो प्रिय भाई और बहनों, इन वचनों को सीखने से हमें पता चलता है कि एक मसीही व्यक्ति को किसी भी प्रकार का, किसी भी तरीके का कोई भी नशा नहीं करना चाहिए, बल्कि उसको नशा मुक्त होना चाहिए और परमेश्वर की आज्ञा का पालन करना चाहिए। तो मुझे विश्वास है प्रिय भाई और बहनों, इस वचन से आपको काफ़ी हद तक मदद मिला होगा सीखने में। अगर आप भी नशा से जुड़े हुए हैं, नशा कर रहे हैं, तो आप परमेश्वर से प्रार्थना करें और आप हमें कमेंट में लिख के बताएं कि आप कौन से नशा करते हैं, किस तरीके का नशा करते हैं। और मैं एक नंबर आपको दूंगा, उस नंबर पे आप फ़ोन करके आप प्रे भी करा सकते हैं। हमारे प्रेयर टावर में आ, एक अंकल है जो 24 our pray करते हैं, आप उनके द्वारा प्रार्थना करा सकते हैं कभी भी, और आप भी सलाह ले सकते हैं कि किस तरीके से हम नशा से मुक्ति पा सकें। तो हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, और अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा शराब के बारे में बाइबल क्या कहती है, क्या उसे पीना पाप है या नहीं है। बहुत सारे लोग इस शराब को लेके बहुत सारी कन्फ्यूजन में हैं, तो अगली वीडियो में मैं इसके बारे में बताऊंगा और बहुत सारी जानकारी मैं आपको देते रहूँगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में ज़रूर आप अपने सुझाव को दें। आपको प्रभु आशीष दे। जय मसीह की।